Good morning students, welcome to Bharat Humanities classes. Dear students, आज का लेक्चर एक छोटी सी कहानी के साथ। एक बार एक सेठ था। सेठ का बहुमूल्य हीरा एक चूहा निगल गया। उसके घर में बहुत से चूहे रहते थे। तो उसने एक व्यक्ति को बुलाया और चूहों को मारने का ठेका दे दिया ताकि वो हीरे को प्राप्त कर सके। व्यक्ति आता है और देखता है कि चूहों का एक झुंड बैठा रहता है और उस झुंड से एक चूहा बिल्कुल अलग बैठा था। उस व्यक्ति ने सेठ जी से कहा कि आपका हीरा जिस चूहे ने निगला है वो मैंने पकड़ लिया है, पहचान लिया है उसे। सेठ जी बोला कौन सा है? तो बोला वो जो सबसे अलग बैठा है ना, उसी चूहे ने आपका हीरा निगला है। वो बोला कैसे? बोले वो ऐसे कि जब व्यक्ति के पास धन आ जाता है तो अपने परिवार को छोड़ देता है, अपने साथ अपने संगी साथियों को छोड़ देता है। यही आज की निशानी है कि जिस व्यक्ति को क्या मिल जाता है, धन मिल जाता है, वो जॉइंट की जगह न्यूक्लियर फैमिली के अंदर क्या करने लग जाता है, विश्वास रखने लग जाता है। चूहा, जिस चूहे ने क्या किया, हीरे को निगला था, वो एक साइड में था, उसने अपने परिवार, अपने सगे साथी सबको छोड़ दिया। तो ये किसको दिखाता है? ये आज हमारे सेल्फिशनेस को दिखाता है कि कोई भी व्यक्ति अगर आज कामयाब हो जाता है तो कामयाबी के शिखर के ऊपर पहुंचने के बाद वो दूसरों से इतनी ज़्यादा दूरियां बना लेता है कि वह अकेला भी पड़ जाता है। सो प्लीज़, आप कितने भी बड़े इंसान क्यों ना हो जाएं, अपने माँ बाप, अपने भाई बहन, अपने सगे संबंधी और जिन लोगों से आपकी वैचारिक एकता है उनको कभी ना भूलें। तो छोटी सी कहानी थी, शायद समझ में आ गई हो। So let us start our chapter political parties. Yesterday we did only two concepts of this chapter, that what do you mean by a political party? A political party is a group of people which come together to contest in the election and hold power in the government, that is known as political party. After that we discussed about the need of political party. Political party are essential for our democratic country because these people, they are contesting in the election and forming the government and formulate some policies and programs. After then we discussed the components of political party. Then we discussed that we, we have three major components of political party. First one is leader, second active members, and third one is followers. Next topic is functions of political parties. आज का जो important topic है वो है functions of political parties.
आपकी एनसीईआरटी बुक में एक ग्लोसरी है और उसके अंदर आपका एक पार्टीशन वर्ड दिया हुआ है। पार्टीशन वर्ड का मतलब क्या होता है? A person who is strongly committed to a party, a group और अ फैक्शन। एक व्यक्ति जो काफी नज़दीकी तौर पर किससे जुड़ा हुआ होता है, किसी भी political party से, किसी ग्रुप से क्या होता है, जुड़ा हुआ होता है, उसके लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं जिसका नाम क्या है, पार्टीशन। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं functions of political party. Basically political parties fill political offices and exercise political power. Political parties क्या करते हैं, जितने भी आपके पॉलिटिकल ऑफिसेज होते हैं उनको फिल करते हैं और क्या करते हैं, आपके लिए कुछ योजनाएं बनाते हैं और राजनीतिक शक्ति क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। Parties do so performing by a series of functions. First, first point है आपका parties, parties contest elections. The first major function of a political party, contest in elections. In India, the political parties, they put up their candidate for elections. हमारे देश के अंदर जो कैंडिडेट्स होते हैं वो टॉप पार्टी लीडर क्या करते हैं, चुनते हैं और उनको टिकट देते हैं। इलेक्शन का क्या देते हैं, ticket. In most democracies, elections are fought mainly among the candidates put up by the political parties. For example, in India, top party leader chose candidates for contesting election, while in some countries like the United States of America, the supporter and the members, they choose the candidates for a political party. So first function of a political party to contest in the election. हमारे देश के अंदर जो चुनाव होते हैं उनके अंदर जो political parties होती है वो अपने उम्मीदवारों को क्या करते हैं, इलेक्शंस के अंदर टिकट देकर खड़ा करते हैं और फिर सरकार बनाते हैं। कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जहां जो कैंडिडेट्स हैं वो कौन चुनते हैं, जो उस political party के कौन होते हैं, सपोर्टर होते हैं वो चुनते हैं, और जो उनके फॉलोअर्स होते हैं वो चुनते हैं। और हमारे देश के अंदर जो टॉप पार्टी लीडर है वो क्या करते हैं, कैंडिडेट्स को चुनते हैं। The second function of a political party is policies and programs. Second function is policies and programs. Policies and programs, नीतियों और कार्यक्रमों का निर्माण करना। Parties put forward different policies and programs and the voter choose from them. देखिए, हर एक political party का अपना एक क्या होता है, अपना एक एजेंडा होता है जिसको लेकर वो कहाँ जाते हैं, लोगों के बीच जाते हैं।
मैनिफेस्टो कहते हैं। उस एजेंडा को क्या कहते हैं? मैनिफेस्टो। मैनिफेस्टो होता है हर एक political party का अपने पॉलिसीज और प्रोग्राम्स का एक सेट होता है जिसको वो क्या बोलते हैं? मैनिफेस्टो कहते हैं। और मैनिफेस्टो को वो लेकर कहाँ जाते हैं? वोटर्स के बीच में जाते हैं और जिस नीति और कार्यक्रम को लोग पसंद करते हैं उसको वो अपना क्या देते हैं? वोट देते हैं। तो सेकंड हो गया policies and programmes. The third function of a political party is making laws. जो तीसरा है वो है आपका मेकिंग लॉज, कानून का निर्माण करना। The political parties that contest in the election, they put forward policies and programs before the voter, and after forming the government, they making laws. अब सरकार अगर बन गई तो उसके बाद महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है? कानून बनाना। क्या होता है? कानून बनाना। Party play a decisive role in making laws for a country. किसी भी देश के लिए कानून बनाना ये किसका कार्य होता है? राजनीतिक दल का क्या होता है? कार्य होता है। Formally laws are debated and passed in legislature. हमारे देश के अंदर कानून के ऊपर जो डिस्कशन किया जाता है, उसका निर्माण किया जाता है, उस यूनिट को, उस इंस्टीट्यूशन को हम लेजिस्लेचर के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? लेजिस्लेचर। नेक्स्ट आपका है political parties form and run the government. Next, political parties form and run the government. देखिए, जो भी आपका political party election के अंदर कॉन्टेस्ट करता है उसका अल्टीमेट एक ही एम होता है कि किसी भी तरीके से उन्हें क्या करनी, सरकार बनानी है। जिस political party को लोकसभा के अंदर 272 या इससे ऊपर क्या मिल जाती है, कॉन्स्टिट्यूएंसी या सीट्स मिल जाती है, उस political party की क्या बन जाती है, गवर्नमेंट बन जाती है। तो political party का सबसे प्रमुख कार्य ये है कि वो सरकार बनाते हैं और देश के ऊपर क्या करते हैं, शासन करते हैं। The big policy decision are taken by the political parties executive that comes from political party. देखिए, एग्जीक्यूटिव जो होते हैं वो कहाँ से आते हैं? political parties से आते हैं, ठीक है ना। और देश के अंदर जो कानून बनते हैं वो लीडर्स, वो लीडर्स बनाते हैं और लीडर्स आपके कहाँ से आते हैं? political parties से आते हैं। नेक्स्ट आता है रोल ऑफ अपोजिशन। क्या आता है बच्चों? Role of opposition. देखो, आज जो है भारतीय जनता पार्टी अपनी क्या है, एक रूलिंग पार्टी। क्या है? रूलिंग पार्टी, जो देश के ऊपर क्या कर रही है, शासन कर रही है। अपोजिशन पार्टी कौन सी हो गई? अपोजिशन पार्टी है इंडियन नेशनल कांग्रेस। कौन सी है? Indian National Congress. तो political parties का ही क्या होता है, एक अल्टीमेट ये भी रोल होता है कि वो रूलिंग पार्टी और अपोजिशन पार्टी का क्या करती है, रोल प्ले करती है। The political party which get 272 plus seats, they form the government, and the political party who is not able to secure majority in the Lok Sabha, they play the role of what? Opposition party. तो वो क्या बन जाते हैं, विपक्षी दल की भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट है शेप पब्लिक ओपिनियन।
अब मैं इसके ऊपर आपको एक करंट का एग्जाम्पल देता हूं। जो कृषि कानून है, फार्मर्स जो बिल है, एग्रीकल्चर जो बिल है, उनके ऊपर इंडियन नेशनल कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी को क्या करती है, ब्लेम करती है कि ये जो जितने भी आपके फार्मर्स बिल हैं या जो एग्रीकल्चरल बिल है, they are against of the interest of farmers in India. ये हमारे देश के किसानों के हितों के क्या है, प्रतिकूल है। ऐसा Political Parties क्यों करती है? ऐसा Political Parties इसलिए करती है ताकि वो अपना श-, आ, पब्लिक ओपिनियन को क्या करके कर सके, शेप कर सके, नेक्स्ट इलेक्शन के अंदर उनको क्या मिल सके, वोट मिल सके। यही अल्टीमेट एम होता है किसका, अपोजिशन पार्टी का या रूलिंग पार्टी का। कि रूलिंग पार्टी तो ये चाहेगी कि उनका जो जनाधार है, जो उनका वोट है वो बना रहे, लेकिन अपोजिशन पार्टी ये चाहती है कि क्या रहे कि जो, अ, रूलिंग Political Party है, हम उनकी कमियों को किसके सामने रखें, हम उनकी कमियों को जनता के सामने रखें और जनता का मत क्या कर सके, प्राप्त कर सके। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले होते हैं किसके द्वारा, आपकी रूलिंग पार्टी के द्वारा और आपकी अपोजिशन Political Party के द्वारा। नेक्स्ट आता है access to government machinery and welfare scheme. These political parties form the government. यही राजनीतिक दल क्या बनाते हैं, सरकार बनाते हैं। And these political parties after forming the government they make welfare policies for the country's citizen. ये जनता के नागरिकों के लिए क्या करते हैं, बहुत कल्याणकारी योजनाएं बनाते हैं और उन योजनाओं को लोगों तक पहुंचाने का काम भी कहीं ना कहीं इन Political Parties के जो एक्टिव मेंबर्स हैं उनके थ्रू किया जाता है, या गवर्नमेंट जो एजेंसीज है जिनको हम एग्जीक्यूटिव कहते हैं उनके द्वारा किया जाता है। Ordinary people feel close to political parties. Parties have to be responsive to the people's need and demands. Otherwise, people can reject those parties in the next election. जो political party responsive नहीं है, अकाउंटेबल नहीं है, उसको नेक्स्ट इलेक्शन के अंदर क्या किया जा सकता है, बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। So these are the major functions of political party. Parties contest in the election, they put forward policies and programs before the voters. After that, they making laws. When they making laws, when they form and run the government. They play the role of opposition, access to government machinery and welfare schemes, and public opinion, shape public opinion, जनमत तैयार करना, ये भी किसका कार्य होता है, Political Parties का क्या होता है, कार्य होता है। So these are the various functions of political parties. Next topic is what happened if there is no political party.
क्या हो कि अगर कोई political party ही ना हो, अगर कोई political party नहीं होगी तो जो सबसे बड़ा एक क्वेश्चन मार्क लगेगा वो लगेगा एफिशिएंसी ऑफ गवर्नमेंट के सामने, कि सरकार की प्रभावशीलता, सरकार की कार्यशीलता कैसी रहेगी। No one will be answerable, कोई भी इसके लिए आंसरेबल नहीं होगा। Every candidate in the election will be independent. If there is no political party, जितने भी आपके क्या होंगे, आपके कैंडिडेट होंगे, वो कैसे होंगे, स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में चुनाव में भाग लेंगे। So no one will be able to make any promise to people about any major policy decision. आज अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो सत्ता में आने से पहले इन्होंने क्या कहा था कि हम आर्टिकल 370 को क्या करेंगे, रिमूव करेंगे। इन्होंने करके दिखाया। अगर कोई इंडिविजुअल कैंडिडेट ऐसा प्रॉमिस नहीं कर सकता था, लोगों के सामने ऐसा प्रॉमिस नहीं कर सकता था। So there is a need of political party, क्योंकि political party ही कोई डिसीजन या किसी प्रॉमिसेस को क्या कर सकती है, फुलफिल कर सकती है। The government will be formed but its utility will remain uncertain. सरकार तो बना लेते लोग, लेकिन इसकी यूटिलिटी के ऊपर हमेशा क्या रहती, अनसर्टेनिटी, अनिश्चितता बनी रहती। No one will be responsible for how the country will be run. जितने भी कैंडिडेट होते 543 वो इंडिपेंडेंट होते, कोई भी रेस्पॉन्सिबल नहीं होता कि सरकार कैसे देश को चलाएगी या देश का शासन कैसे चलेगा। So these are the situations without political party. If there are no political parties, it means that no one will be answerable that how the country run, कैसे देश चलेगा इसके लिए कोई भी क्या नहीं होगा, रेस्पॉन्सिबल नहीं होगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है what is the necessity of political party. What is the necessity of political party. Political party की क्या नेसेसिटी है, क्या जरूरत है। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो जाता है, the rise of political parties is directly linked to the emergence of representative democracy. अगर हमारे पास political parties हैं तो हमारे देश के अंदर कौन सी डेमोक्रेसी है, रिप्रेजेंटेटिव क्या है, डेमोक्रेसी है। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का मतलब है कि हमारे जो प्रतिनिधि हैं उनको कौन चुनते हैं, हमारे देश के लोग चुनते हैं। इसलिए हमें किसकी जरूरत है, political parties की जरूरत है। Representative democracy is possible in our country due to the presence of political party. First point clear हो गया। सेकंड पॉइंट है, as societies became large and complex, समाज बहुत बड़े होते हैं, जनसंख्या बहुत ज़्यादा होती है, they also need agents to represent their opinion and view before the government. इसलिए सभी लोग अपनी ज़रूरतों और आवश्यकताओं को सरकार के सामने नहीं रख सकते, इसलिए वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स के माध्यम से, किन के माध्यम से, रिप्रेजेंटेटिव्स के माध्यम से सरकार के सामने अपनी ज़रूरतों को, अपने जो प्रॉब्लम्स हैं उनको क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। They need some ways to bring various representatives together to form a responsible government. एक रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कौन सी होती है?
सबसे ज़रूरी चीज़, जो गवर्नमेंट मेजोरिटी में हो, जो political party को मेजोरिटी मिलती है वो रेस्पॉन्सिव भी होती है, वो अकाउंटेबल भी होती है और वो लेजिटिमेट भी होती है। इसलिए हमें किसकी ज़रूरत है? Political Parties की ज़रूरत है। सपोज कीजिए अगर भारतीय जनता पार्टी फेल हो जाती है to fulfil the desire of country's citizen, देश के नागरिकों की इच्छाओं को पूरा करने में, तो नेक्स्ट इलेक्शन 2024 के अंदर वोटर्स के पास चांस रहता है कि वो बीजेपी को क्या कर सकते हैं, सत्ता से बाहर कर सकते हैं और किसी दूसरे political party को क्या दे सकते हैं, मौका दे सकते हैं। A mechanism is needed to support और sustain the government, make policies, justify and oppose them. देखिए, एक होती है रूलिंग पार्टी जो कानून बनाती है, एक होती है अपोजिशन पार्टी जो कानून को क्या करती है, जो कानून के अंदर कमियां निकालती है। जो भी कानून रूलिंग पार्टी बनाती है अगर उसके अंदर कोई कमी होती है तो अपोजिशन पार्टी का यही रोल रहता है कि वो हमेशा रूलिंग पार्टी के ऊपर क्या रखती है, प्रेशर रखती है, ताकि जो गलत डिसीजन है वो ना हो सके। So these are the various point which shows the necessity of political parties. ये कहीं ना कहीं why do we need political party से ही क्या है, रिलेटेड है। अगर political party नहीं है तो रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, अगर रिप्रेजेंटेटिव नहीं है तो लोगों के जो प्रॉब्लम्स है उनको रिप्रेजेंट करने वाला कोई नहीं है गवर्नमेंट के सामने, और अगर गवर्नमेंट रेस्पॉन्सिव नहीं है तो फिर नेक्स्ट इलेक्शन के अंदर हम उस political party को क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं और किसी दूसरी political party को गवर्नमेंट में क्या दे सकते हैं, मौका दे सकते हैं। So dear students, today we discuss the functions and the necessity of political parties. You have to watch this video and learn about these topics. Jai Hind, Jai Bharat.